Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बड़ी अपडेट दोस्तों निकल कर आ रही है यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग से। टीजीटी कला और बायो के साक्षात्कार की तिथियां घोषित हो गई हैं और इसी माह 27 और 28 नवंबर को इनके साक्षात्कार कराए जाएंगे। तो आपको मैंने बताया था दोस्तों कि जल्द ही जो मामले फंसे हुए हैं स्पेशली इंटरव्यूज़ को लेकर, वो जल्द कराया जाएगा और इसी माह इंटरव्यू हो सकता है। अभी मैंने कुछ दिन पहले आपको अपडेट दिया था। असिस्टेंट प्रोफेसर का एक रिजल्ट फंसा हुआ था, उसे आयोग ने जारी कर दिया। पहला रिजल्ट वही था जो यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग द्वारा जारी किया गया। हालांकि काम सारा पहले उच्चतर ने कर दिया था, लेकिन रिजल्ट पब्लिश आयोग ने किया है। और अब टीजीटी से फंसे हुए जो मामले थे, काफ़ी पुरानी भर्तियां हैं ये, और अब ये भी क्लियर होने जा रही हैं। नवगठित उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग ने तैयारी कर ली है। हाईकोर्ट के आदेश पर टीजीटी कला 2016 का इंटरव्यू होने जा रहा है। टीजीटी बायो वाला मामला 2011 का है और टीजीटी कला आप देख सकते हैं 2016 का है। तो टीजीटी कला का इंटरव्यू 27 नवंबर को, टीजीटी बायो का इंटरव्यू 28 नवंबर को कराया जाएगा। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग ने साक्षात्कार आयोजित कराने के लिए गठित कमेटी की सिफारिश के आधार पर तारीखें तय कर दी हैं। तो देख सकते हैं 2011-11 की भर्तियां अब जाकर इनके इंटरव्यूज़ हो रहे हैं। 15-15 साल हो जा रही हैं, भर्तियां पूरी नहीं हो पा रही हैं और यही हालत उत्तर प्रदेश के बहुत सारे विभागों का है। तो एक अच्छी खबर निकल कर आ रही है, फाइनली ये भर्ती पूरी हो रही है और आयोग काम करना शुरू कर चुका है। मैंने आपको इससे पहले भी बताया था कि जो पुराने लंबित मामले हैं उसे क्लियर किया जा रहा है, जहां पर साक्षात्कार रिजल्ट वगैरह फंसे हुए हैं पहले उनको क्लियर किया जाएगा और इसके बाद लंबित परीक्षाएं होंगी। 2022 की असिस्टेंट प्रोफेसर और टीजीटी पीजीटी, हालांकि ये दोनों एग्जाम अगले साल होगा। और जब सारी पुरानी भर्तियां, पुरानी परीक्षाएं हो जाएंगी, इनके रिजल्ट वगैरह डिक्लेयर हो जाएंगे, उसके बाद ही जाकर कोई नई भर्ती निकलेगी। नई भर्ती आयोग से अगले साल के एंड तक ही एक्सपेक्टेड है, उससे पहले भर्ती नहीं निकलेगी क्योंकि पुराने बहुत सारे मामले हैं, बहुत सारे मुकदमे हैं, इससे भी निपटारा आयोग को करना है। तो ये रहा आज की वीडियो में एक महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.